जय हिंद दोस्तों, जब भी हम बात करते हैं शेयर बाजार की या stock market की तो आपने इक्विटी शेयर्स का नाम जरूर सुना होगा। कई बार ऐसा बोला जाता है कि उस कंपनी के इतने इक्विटी शेयर्स को खरीदा गया, और कई बार आपने सुना होगा कि कोई भी जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो भी इक्विटी शेयर्स की बात करते हैं कि हमको आपकी कंपनी में इतना इक्विटी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में ये बहुत ही बेसिक वीडियो होने वाला है जिसमें हम समझेंगे कि आखिर ये जो इक्विटी शेयर्स होते हैं ये क्या होते हैं, इक्विटी शेयर्स का मतलब क्या होता है, अगर कोई व्यक्ति इस इक्विटी शेयर्स को खरीदता है तो उसको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं और किसी कंपनी के लिए वो जो इक्विटी शेयर्स होते हैं वो क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर ये जो इक्विटी शेयर्स हैं इनका मतलब क्या है। तो दोस्तों इक्विटी जो शब्द है इसका नाम है ओनरशिप, यानी कि जिस भी कंपनी के जो मालिक होता है कोई भी, उसके पास उस कंपनी की ओनरशिप होती है। तो आप ऐसे भी कह सकते हैं कि उसके पास उस कंपनी की इक्विटी है, यानी कि जितनी भी उस कंपनी की वैल्यूएशन है, जितना भी उस कंपनी का जो मूल्य है, मूल्य है मार्केट के अंदर, जो उसके मान लीजिए एक करोड़ की कंपनी है तो उस ओनर के पास उस एक कंपनी का एक करोड़ का इक्विटी है। जब यही कंपनी अपने शेयर्स को पब्लिक में इशू करती है, यानी कि पब्लिक को कहती है कि आप हमारे शेयर्स खरीदिए, तो कंपनी ये कह रही है कि आप हमारी कंपनी की इक्विटी खरीदिए, यानी कि हिस्सेदारी खरीदिए। इसको हम एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। कोई एक कंपनी है जिसकी कुल जो वैल्यूएशन है, जो उसका मूल्य है वो एक करोड़ है, और आगे चल के वो कंपनी उस कंपनी से दस लाख रुपए के शेयर्स इशू करती है और कोई व्यक्ति उस दस लाख के शेयर्स को खरीदता है, तो इसका सीधा सा मतलब ये हुआ कि दस परसेंट की जो इक्विटी है, जो मालिकाना हक है, वो उस व्यक्ति व्यक्ति द्वारा खरीदा गया, जो कि इक्विटी शेयर्स के रूप में खरीदा गया। अब इस व्यक्ति के हाथ में उस कंपनी की दस परसेंट की हिस्सेदारी है। और दोस्तों ये जो इक्विटी शेयर्स होते हैं इनको खरीदने के बाद कुछ बेनिफिट्स भी मिलते हैं, कुछ फायदे भी मिलते हैं। जैसे कि सबसे पहला वोटिंग राइट। जब भी किसी बड़ी कंपनी में कोई डिसीजन होता है तो वो किसी एक या दो व्यक्ति द्वारा नहीं लिया जाता, वो पूरे बोर्ड मेंबर्स के द्वारा वोटिंग करके लिया जाता है। उस बोर्ड मेंबर में उस कंपनी के हिस्सेदार होते हैं जो मैनेजमेंट को संभालते हैं। दोस्तों यहाँ पर जब भी वो डिसीजन लिया जाएगा तो वोटिंग करके लिया जाएगा कि कितने ज़्यादा लोग उस डिसीजन के सहमति में हैं। तो वो जो वोटिंग होती है उसमें ये जो इक्विटी शेयर्स होते हैं इनका भी राइट होता है कि वो उसमें वोट कर सकते हैं। दूसरा बेनिफिट होता है डिविडेंड का। जब भी कंपनी मुनाफा कमाती है और अपने जो हिस्सेदार हैं उनको एक कह सकते हैं डिविडेंड देती है, यानी कि उस हिस्सेदारी में जो बेनिफिट उनको मिला है वो उनको देती। तो दोस्तों ये था वो बेसिक कॉन्सेप्ट जिसमें हमने समझा कि आखिर ये इक्विटी शेयर्स क्या होते हैं। और ऐसी जानकारी भरे वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।